आ, मैं colonel Shailendra Singh veteran gunner Agnipath scheme मेरे लिए मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं अगर आप देखें। अग्निपथ स्कीम सोचते ही मेरे रोंगटे इसलिए खड़े होते हैं क्योंकि मैं रियलाइज करता हूं कि मेरी इंडियन आर्मी और हमारी, आपकी और हमारी डिफेंस फोर्सेस कितनी इंपॉर्टेंट है। इस इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अग्निपथ कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, क्या चैलेंजेस फेस कर रहा है या इसमें क्या खामियां हैं।
जय हिंद सभी को, कैसे हैं आप सभी। तो अभी आपने जो ये वीडियो देखा, ये इंडियन आर्मी के एक रिटायरमेंट कर्नल साहब हैं, जिन्होंने वीडियो कॉल कॉन्फ्रेंस पर आकर एक अग्निपथ योजना के बारे में कुछ बातें बोली थी। तो वो क्या-क्या इन्होंने बताया था, वो सारी चीज़ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखना और हर एक चीज़ को अच्छे से समझना और आपके जितने भी साथी हैं उन तक भी शेयर करना, क्योंकि यार देखो अग्निपथ योजना के बारे में मुझे भी कुछ ऐसे कमेंट आए कि अग्निपथ योजना सही है या फिर गलत, और इन्होंने ऐसी बहुत सारी बातें बताई हैं जिससे अग्निपथ योजना को काफ़ी ज़्यादा क्लियर इन्होंने कर दिया है। और देखो अग्निपथ योजना के बारे में ना एक सैनिक से ज़्यादा कोई नहीं पहचान सकता, कोई उस चीज़ को नहीं समझ सकता, क्योंकि देखो चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे कोई भी हो, चाहे एम एल ए, एम पी कोई भी हो, चाहे बड़ा से बड़ा हीरो क्यों ना हो, लेकिन अग्निपथ योजना को एक सैनिक से ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता। इनका कहना यह है कि जैसे अग्निपथ योजना जो लागू की गई थी, आपको पता है विरोध काफ़ी ज़्यादा हुआ था उस पर, लेकिन इन्होंने कहा कि उसमें बदलाव किए गए, छोटे-मोटे बदलाव, और आपने देखा भी कि छोटे-मोटे बदलाव बीच में इसमें किए भी गए, और वो बदलाव जो किए गए इसमें वो कहीं ना कहीं ज़रूरी भी थे, क्योंकि अग्निपथ योजना का जो सिस्टम है ना वो बहुत ज़्यादा यार मतलब निराश करने वाला है। और इन्होंने एक बात और बोली कि जो अग्निपथ योजना है जैसे आपने लागू की अग्निपथ योजना यही, चाहे कोई और भी योजना है, तो आप किसी योजना के बारे में 100% ये नहीं कह सकते कि वो देश के लिए परफेक्ट है। और ये बात कहीं ना कहीं सच भी है कि अगर कोई योजना लागू की जाती है तो उसके बारे में आप 100% ये नहीं कह सकते कि वो योजना परफेक्ट है। और इन्होंने एक बात और बोली कि जो अग्निपथ योजना है मैं उसकी आलोचना नहीं करता, बल्कि मैं सारी चीज़ आपको क्लियर करके बताता हूँ। इनका कहना है कर्नल साहब जो हैं, क्योंकि एक सैनिक रह चुके हैं तो इनसे ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता उस चीज़ को, क्योंकि जो अग्निपथ योजना है वो सेना से संबंधित है, तो सेना से संबंधित कोई भी बातें हैं उनको एक सैनिक से ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता। और साथ ही इनका कहना यह भी है कि जैसे अग्निपथ योजना का जो ये पूरा का पूरा झमेला हुआ है ना, ये किसके पीछे हुआ है, जो ये 3 साल का गैप लगा था ना कोरोना की वजह से, जो भर्ती नहीं हुई थी, इसकी वजह से ये पूरा सिस्टम आया है। क्योंकि देखो एक चीज़ इनको आप बहुत अच्छी जो मुझे इनकी बात लगी, इनका कहना यह था कि जो सेना है ना उसका टारगेट ये होता है कि जैसे 50,000 सैनिक हर साल रिटायरमेंट हो गए, मान लो 50,000 हो जाते हैं, तो 50,000 को भर्ती करना भी इनका टारगेट होता है उसी साल के अंदर। लेकिन जो कोरोना की वजह से 3 साल का गैप लगा था उसमें लगभग लगभग आपको पता है, बताया गया था कि सेना के अंदर लगभग 2 लाख सैनिकों की जो कमी आ गई थी।
तो अभी तक देखो आपको पता है दो लाख सैनिकों की भर्ती नहीं की गई है, तो ये सारा कुछ सिस्टम है उसके पीछे हुआ था। साथ ही इन्होंने टीओडी के बारे में बताया, टीओडी के रूप में था ये पहला, आपने सुना भी होगा टूर ऑफ ड्यूटी जो था। तो टीओडी का सिस्टम ये था, जैसे मान ले आप हैं, हम हैं, जो भी मतलब अपना एक सपना रखते हैं फौज में जाने का, देश के लिए कुछ करना चाहते हैं सेना में जाकर, तो उनके लिए वो सिस्टम था। वो भी पूरे ऐसा नहीं है कि हर किसी के लिए बना दिया, वो उन इच्छुक युवाओं के लिए था जो मतलब जिनका सपना था, किसी कारणवश वो अपना सपना पूरा नहीं कर पाए फौज में जाने का, तो उनके लिए वो सिस्टम वहाँ पे मतलब वो व्यवस्था की जाए टीओडी के तहत कि वो अपने अपनी जो जीवन का कुछ समय अपने देश के लिए दें सेना के रूप में। और जैसे वो सेना के रूप में जो भी अपना दो तीन चार पाँच जो भी अपना जितना भी साल अपना टाइम देंगे, तो उसके बाद वो जो भी कुछ वहाँ से सेना में सीख कर आएंगे वो समाज में वो सारी चीज़ें लेकर आएँ। वो एक अनुशासित युवा होंगे जो सेना में रह चुके होंगे चार पाँच साल, तो वो सारी चीज़ें वो समाज में लाएंगे और समाज को सुधारेंगे। टीओडी का ये सिस्टम था। लेकिन ये अग्निपथ योजना लेकर आए और इन्होंने साथ ही उसको एक राजनीतिक मुद्दा बना दिया। और आपने देखा भी कि ये काफ़ी बड़ा एक राजनीतिक मुद्दा बना है और भविष्य में भी बनेगा, जो अभी ये चुनाव होंगे 2024 के अंदर, ठीक है। तो इनका कहना ये था कि टीओडी का सिस्टम अलग था, ये अग्निपथ योजना। साथ ही इन्होंने एक चीज़ और बताई कि हम स्वीकार कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे। आपको पता है कोई स्वीकार इसको नहीं कर रहा है, साथ ही इसको थोपा जा रहा है। और ये बात सच भी है कि कहीं ना कहीं अग्निपथ योजना को लागू नहीं किया गया, बल्कि उसको थोपा गया देश के ऊपर, देश के युवाओं के ऊपर इस अग्निपथ योजना को जबरदस्ती थोपा जा रहा है। लेकिन जैसे ही वो टाइम आया कि सेना के अंदर कुछ बदलाव किया जाए, टीओडी जैसा कुछ लगाया जाए, तो ये अग्निपथ योजना लेकर आ गए। वो चार साल, वो पिचहत्तर परसेंट, वो सारी चीज़ें पच्चीस परसेंट, वो सारी चीज़ें इन्होंने कर दी कि पेंशन पे बहुत ज़्यादा खर्च आता है, उससे ये होगा वो होगा, वो सारी चीज़ें इन्होंने करी। और आपको पता है कि जो देश में प्रोजेक्ट लॉन्च किए जाते हैं ना, जैसे कोई भी प्रोजेक्ट हो गया उस पर लाखों करोड़ों का खर्चा आता है। जैसा कि एक सबसे जो लेटेस्ट एग्जांपल आपको दूं तो जी ट्वेंटी, उसमें लाखों करोड़ों रुपए का खर्चा आया था। लेकिन देश का सैनिक जो है उसके लिए आप मतलब आर्थिक व्यवस्था खराब हो जाती है देश की, ऐसा थोड़ी होता। तो भाई ये सब कुछ था जो मैं आपको बताना चाहता था और उम्मीद करता हूँ मैं आपको समझाने में सफल भी रहा हूँ, ठीक है। तो आप भी अगर अग्निपथ योजना के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो आप कमेंट एक ज़रूर करना अग्निपथ योजना के बारे में, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।